इस्ट आफ्रिका के माउंटेंज में एक वुल्फ ने एक ऐसे जानवर के साथ पार्टनेशिप की है जिसे वो आसानी से अपना शिकार बना सकता है ये डॉग फैमिली की सबसे रेर ब्रीड्स में से एक है इथियोपियन वुल्फ अपने हैबिटाट के कम होने से और बीमारियों की वज़े से अब इस ब्रीड के 500 से भी कम डॉग्स बचे हैं अहीं पड़ रहा दो सो से भी ज्यादा जलाडाज को छोड़ कर ये वुल्फ रैट्स को ढूड रहा है बबून्स को डर ना लगे पर फिर भी कभी कभी बबून्स को डर लगी जाता है लेकिन वुल्फ इनकी बॉडी लैंग्विज को अच्छी तरह समझता है और ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए वहीं रुख जाता है जब तक जलाडा विलाक्स न हो जाए रिसर्च से पता चला है कि जब वुल्ब्स जलाडा बबून्स के बीच होते हैं तो वो ज्यादा रैट्स पकड़ पाते हैं शायद इसलिए कि ओपन एरियाज में जलाडाज के बीच रैट्स को ये आसानी से नजर नहीं आते हैं टॉक्स दी अन्टोल स्टोरी